सबस्क्राइब कीजिए असरदार नुस्के चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सरदार नुस्के के लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो असरदार नुस्के के स्पेशल अपिशोर में आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद जो है अगर आप सूगर की बीमारी से परिशान रहते हैं तो आपको इससे निप्टारा मिल जाएगा तो दोस्तो इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक देखिए और इसमें दो ऐसे टिप्स बताई जाएगे जिसको जान करके आप अपने सूगर का काफ़ी अच्छा ट्रिटमेंट कर सकते हैं दोस्तो ये दोनो जो ट्रिटमेंट है ये सुरू किया जाएगा और ये जो तरीका है ये बनेगा आम के पत्तो से दोस्तो जैसा कि हम जानते हैं कि आम के पत्तो का इस्तमाल जो है जेनरली हम लोग पूजा पाठ के टाइम में किया करते हैं और आम का सेवन तो आपको पता ही होगा कि कैसे करते हैं लेकिन दोस्तों अब हम आम के पत्तों का किस तरीके से इस्तमाल करें जो हमारे सुगर को कंट्रोल कर सकती है तो दोस्तों ये तरीका ये है कि आपको दू तरीके से इस्तमाल करना है तरीका एक इसमें आपको क्या करना है कि आम के पत्तों को जो पत्ते जो है मैच्चोर हो चुके हैं उन पत्तों को तोड़ना है और तोड़ करके इन पत्तों को सुखाना है दोस्तों जैसे ये पत्ते सुख जाते हैं तो इनको पीस कर आपको जो है बनाना है पाउडर और इस का استorial खाना खाने से 1 गंटा पहले और साम को खाना खाने से 1 गंटा पहले करना है और इससे आपकी सुगर काफी हद तक कंट्रोल हो जाएगी दोस्तों इसके साथ ही साथ अगर आपको ये तरीका पसंद नहीं है और आप इससे हट के भी काम करना चाहते हैं तो आप पत्ते को इस तरीके से भी शेवन कर सकते हैं कि आप 4-5 पत्ता लें आप उसको रात के समय में गरम करें और जब पानी आधा रह जाए यानि कि जैसे आपने एक गिलास पानी रखा और वो पानी जो है बच गया आपको थोड़ा सा यानि कि 4 चमच अगर इतना पानी बच जाता है तो आप इसको ऐसे ही छोड़ दें सुबह में आप खाना खाने से एग घंटा पहले इस पानी को पिएं तो आपको जो है सुगर के किस में काफी हद तक पायदा मिलने वाला है दोस्तों ये ट्रिक्स बहुत ही अच्छा काम कर रहा है बहुत सारे लोगों पर ये ट्रिक्स जो है वो काम कर रहा है तो दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो है इस ट्रिक को एक बार जरूर रजमाएं अगर आप सुगर से पिडित हैं तो और आप जो है इसके फीडबाइक को इस वीडियो के नीचे डिस्क्रेप्शन बॉक्स में सेर करना ना भूलें ताकि आप जैसे तमाम लोगों को इसका जो बेनिफीट है वो मिल सके हैं लोगों के पास भी यह जा सकेगी और उनको भी इसका फायदा मिल सकेगा और दोस्तों साथी साथ एक रिक्वेस्ट और करूंगा कि आप जो है इस चैनल का जो बेल बढ़ का आइकन है उसको दबाना जरूर याद करें क्योंकि ऐसा करने से ही नोटिफिकेशन जो है इमेल जो है वो आपके इन बॉक्स में भेजा जाएगा तो बहुत बहुत धन्यबाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए जय भारत